प्रो कबड्डी सीजन टेन के अंदर GL and mega GL winning continue है। ऑलमोस्ट जितने भी मैचेस खेले गए सभी मैचेस में one sided GL and mega GL win किया हमने। स्मॉल लीग्स की बात करें कोई आसपास भी नहीं रहता, डेली अपने ओपोनेंट्स को बड़े पॉइंट मार्जिन से बीट कर रहे हैं। इन सभी का रिजल्ट प्रूफ आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़कर देख सकते हो, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो में कवर करेंगे प्रो कबड्डी सीजन टेन के मैच नंबर 29 को, जो कि खेला जाएगा बंगाल वॉरियर्स एंड यूपी योद्धा के बीच में। किसको पिक करना है, किसको ड्रॉप करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट चॉइस कौन होगा, कौन से हाई सिलेक्टेड प्लेयर इस मैच में फ्लॉप होंगे और क्यों होंगे, उसके पीछे का रीजन और लॉजिक क्या है, कौन से प्लेयर इस मैच में हाई फाई कंप्लीट करेंगे, कौन से प्लेयर सुपर टेन कंप्लीट करेंगे, कौन से low selected differential game changer trump card player इस मैच में परफॉर्म करेंगे, स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग्स की टीम कॉम्बिनेशन कैसी बनानी है, सब कुछ इस वीडियो में पता चलने वाला है। बस एंड तक इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं पॉइंट्स टेबल से। प्रो कबड्डी सीजन टेन के अंदर बंगाल वॉरियर्स की टीम टोटल फाइव मैचेस खेली है, तीन मैच जीती है, एक हारी है, एक मैच टाई है और पॉइंट्स टेबल के अंदर रैंक फर्स्ट पोजीशन पे है। यूपी योद्धा की टीम टोटल फोर मैचेस खेली है, दो मैच जीती है, दो हारी है और पॉइंट्स टेबल के अंदर रैंक एट्थ पोजीशन पे है आउट ऑफ ट्वेल्व टीम्स। दोनों टीमों के बीच में ओवरऑल प्रो कबड्डी के अंदर ट्वेल्व हेड टू हेड मैचेस खेले गए। फोर मैच बंगाल वॉरियर्स की टीम जीती, four match UP Yoddha and four match tie रहा। सीजन नाइन यानी लास्ट सीजन के अंदर दोनों टीमों के बीच में टोटल में दो मैचेस खेले गए थे, एक मैच यूपी योद्धा की टीम जीती थी और एक मैच टाई रहा था। दोनों मैचेस के score card and top performers की बात करें, फर्स्ट मैच टाई रहा था 41 एंड 41। टॉप परफॉर्मर रहे थे Maninder Singh from Bengal Warriors 18 raid point, Shubham Shinde 3 tackle point, Girish Marutirnak 3 tackle points, Pradeep Narwal from UP Yoddha super 10 इन्होंने कंप्लीट किया था 11 raid points, Rohit Tomar 16 raid points, ये यूपी योद्धा की तरफ से लास्ट सीजन खेले थे बट इस सीजन नहीं दिख रहे हैं। Ashu Singh 2 tackle point, Shubham Kumar 2 tackle point. Second match के अंदर बस एक पॉइंट से यूपी योद्धा ने बीट किया था बंगाल वॉरियर्स को। तो आप देख सकते हो जब भी दोनों टीम्स एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती है काफी क्लोज और कॉम्पिटिटिव मैच देखने को मिलता है। Again Pradeep Narwal super ten complete करते हैं 14 raid points, Rohit Tomar 3 raid plus 1 tackle point, Gurdeep 4 tackle point, Nitesh Kumar two tackle points, Maninder Singh ने फिर से अपना सुपर टेन कंप्लीट किया ten raid points, Shrikant Jadhav six raid point, Deepak Hooda four raid plus one tackle point, Ashish Sangwan three tackle points. अब हम बात करते हैं बंगाल वॉरियर्स के प्रोबेबल स्टार्टिंग सेवन के बारे में। सेंटर पोजीशन से खेलते हुए नजर आएंगे मनिंदर सिंह, जो कि टीम के मेन रेडर है और राइट साइड से रेड करेंगे। Vaibhav Garje right cover, Darpan Chauhan left cover, Shrikant Jadhav team के सेकंड मेन रेडर है जो कि लेफ्ट साइड से आपको रेड करते हुए नजर आएंगे और ये राइट इन पोजीशन पर खेलेंगे। नितिन कुमार धनकर टीम के वैसे थर्ड मेन रेडर है, लेकिन अगर श्रीकांत जाधव बार बार फ्रेंड सक्सेसफुल रेड नहीं करेंगे तो हो सकता है कि थर्ड रेडर के तौर पर श्रीकांत जाधव खेले और सेकंड मेन रेडर के तौर पर नितिन कुमार धनकर खेले। नितिन कुमार धनकर एक राइट रेडर है और लेफ्ट इन पोजीशन पर आपको खेलते हुए नजर आएंगे। Shubham Shinde right corner and इनके छोटे भाई Aditya Shinde left corner. Probable substitutes की बात करें, सुयोग गायकर, अक्षय भरत, एस विश्वास, असलम सजा मोहम्मद थाम्बी, दीपक अर्जुन शिंदे, महारुद्र गर्जे एंड अक्षय कुमार। अब हम बात करते हैं हर एक प्लेयर के बारे में बिल्कुल डिटेल में। स्टार्ट करेंगे टीम के मेन लीडर मनिंदर सिंह से।
जो कि आपको राइट साइड से रेड करते हुए नजर आएंगे। इनकी परफॉर्मेंस काफी डिसेंट रहा इस टूर्नामेंट के अंदर। तीन सुपर टेन लगा चुके हैं पांच मैचेस के अंदर। दो मैच थोड़ा सा इनका साधारण रहा था और दोनों मैच जो साधारण रहा था उसमें हम इनको ड्रॉप किए थे। क्यों किए थे उसके पीछे का रीजन पिछले वीडियोस और लाइव सेशन के अंदर हमने एक्सप्लेन किया था। आज ये क्या करेंगे, अब देखो मनिंदर सिंह आज के इस मैच के अंदर आपको रेड करते दिखेंगे फ्रॉम राइट साइड। सामने की डिफेंस की बात करें यूपी योद्धा की, सुमित सांगवान आपको दिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, राइट कॉर्नर पे आपको दिखेंगे Nitish Kumar and right cover आपको दिखेंगे नितिन पनवर। अगर आप इस डिफेंस की बात करोगे तो बहुत अच्छा डिफेंस की इस टूर्नामेंट के अंदर अभी तक। सुमित की बात करें फ्रेंड स्ट्रॉन्ग एंकल होल्ड करते हैं। वहीं अगर नीतीश की बात करें तो फ्रेंड्स राइट रेडर को थाई होल्ड करते हैं बहुत ही जबरदस्त तरीके से। और अगर बात करें नितिन पनवर की तो ये डैश और ब्लॉक करते हैं। लेकिन आपको मैं एक चीज बताना चाहूंगा, मनिंदर सिंह का रिकॉर्ड ना सुमित के अगेंस्ट बहुत ही सुपर्ब है। सुमित लास्ट सीजन दोनों मैच खेले थे और दोनों मैच में फ्लॉप रहे थे। मनिंदर सिंह के सामने फ्रेंड्स सुमित का रिकॉर्ड बहुत ही ज्यादा पुअर है। इसके अतिरिक्त अगर बात करें फ्रेंड्स यहाँ पर जो कवर डिफेंडर आपको दिखेगा नितिन पनवर, अब इसने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस इस टूर्नामेंट के अंदर किया, लेकिन बहुत बार फ्रेंड्स इसने एडवांस टैकल किया, पॉइंट्स इसने भी काफी ज्यादा लीक किया है डिफेंस के अंदर। और यहाँ पर फ्रेंड्स मनिंदर सिंह जैसे पावरफुल रेडर को डैश करना, ब्लॉक करना सही टाइमिंग पर अगर आप नहीं करोगे तो मल्टी रेड पॉइंट्स पर लेकर के बार बार जाएंगे। लास्ट सीजन दोनों ही मैचेस के अंदर फ्रेंड्स इन्होंने सुपर टेन कंप्लीट किया था। नीतीश कुमार मुझे लगता है कि सबसे ज्यादा फ्रेंड्स इनको परेशान करने वाले, क्योंकि नीतीश कुमार बहुत बेहतरीन फ्रेंड्स खेलते हैं अगेंस्ट राइट रेडर, तो यहाँ पे थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा। बाकी right cover and left corner से फ्रेंड्स मनिंदर सिंह को आज के इस मैच के अंदर पॉइंट अच्छा खासा मिल सकता है। तो मनिंदर को स्मॉल लीग टीम में आप बिल्कुल पिक करके चले और इवन आप लोग इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, काफी डिसेंट चॉइस होंगे। नेक्स्ट प्लेयर देखेंगे श्रीकांत जाधव, जो कि आपको लेफ्ट साइड से रेड करते नजर आएंगे। First match three raid point, second match seven raid point, फिर two raid point, twelve raid point and last match के अंदर बिल्कुल ये फ्लॉप रहे थे। जैसे मैंने बताया भी था लास्ट मैच में ट्राई मत करना, फ्लॉप होने की पूरे पूरे चांसेस है। अब देखो श्रीकांत जाधव आपको रेड करते नजर आएंगे लेफ्ट साइड से। अब सामने के एक बार डिफेंस देखो, नीतीश कुमार आपको दिखेंगे राइट कॉर्नर पे, लेफ्ट कॉर्नर पे आपको दिखेंगे Sumit Sangwan and left cover position पर खेलते हुए नजर आएंगे गुरदीप। अगर मैं इस डिफेंस की बात करूं तो इसमें सबसे बड़ा वीक लिंक कौन है? नीतीश कुमार। नीतीश कुमार एंकल होल्ड अच्छा नहीं करता है, ठीक है, और लेफ्ट रेडर के अगेंस्ट इनकी जो परफॉर्मेंस, इनकी जो रिकॉर्ड बहुत ज्यादा पुअर है। वहीं अगर बात करेंगे गुरदीप की तो गुरदीप थाई होल्ड करता है, चेन टैकल करता है, ब्लॉक डैश करता है लेफ्ट साइड की रेडर को, लेकिन काफी एडवांस ये भी चला जाता है। और अगर बात करें फ्रेंड सुमित सांगवान की तो ये चेन टैकल, ब्लॉक या फिर थाई होल्ड करता है मोस्टली लेफ्ट साइड के रेडर को। तो सबसे बेहतरीन इस सीजन के अंदर सुमित ने परफॉर्मेंस किया है अगेंस्ट लेफ्ट रेडर। वहीं अगर बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर नीतीश की तो इसने बहुत ज्यादा खराब परफॉर्मेंस किया है, तो यहां से पॉइंट्स लीक हो सकते हैं। गुरदीप एडवांस टैकल करेगा, यहां से पॉइंट्स लीक हो सकते हैं। तो आज के इस मैच के अंदर श्रीकांत यादव का रोल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे। एक तो फ्रेंड्स ये टॉल रेडर है, स्पीडी रेडर है, बोनस करना अच्छे से जानते हैं, प्लस इनकी स्केपिंग स्किल्स आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगी, फुट मूवमेंट भी बहुत अच्छा है, रिफ्लेक्सेस भी इनकी काफी आपको फास्ट देखने को मिलेंगे। तो अगर थोड़ा सा यहाँ पर डिफेंस में गलती होगी तो यहाँ पर फ्रेंड्स इनको पॉइंट्स मिल सकते हैं इजीली। तो श्रीकांत यादव को जरूर एज अ प्लेयर ट्राई करें स्पेशली अपने ग्रैंड लीग्स टीम के अंदर जब फाइव टू कॉम्बिनेशन क्रिएट कर इन फेवर ऑफ बंगाल वॉरियर्स, आप चाहो तो स्मॉल लीग्स के अंदर भी ले सकते हो, लेकिन इनसे बेहतर ऑप्शन अपने पास अवेलेबल है। नितिन कुमार धनकर राइट साइड से रेड करते हुए नजर आएंगे। सीजन टेन के अंदर काफी शानदार इस प्लेयर ने परफॉर्मेंस किया ऑलमोस्ट सभी मैचेस के अंदर। अब लास्ट मैच में प्लेयर फ्लॉप रहा था, मैंने क्लियरली बताया था कि ये प्लेयर फ्लॉप होगा, क्यों होगा उसके पीछे का रीजन एंड लॉजिक पिछले वीडियो एंड लाइव सेशन के अंदर मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। आज ये क्या करेंगे, देखो राइट साइड से आपको रेड करते हुए नजर आएंगे। सामने की अगर मैं डिफेंस की बात करूँ तो सुमित सांगवान आपको दिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, राइट कॉर्नर पे Nitesh Kumar and right cover position पे खेलते हुए नजर आएंगे नितिन पनवर। अगर इस डिफेंस की बात करूँ तो बहुत ही शानदार इस डिफेंस ने इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर खेला है। और लास्ट मैच जैसे मैंने बोला था कि पुनेरी पलटन के अगेंस्ट इनको स्ट्रगल करना पड़ेगा, प्लेयर बहुत शानदार है। अगर मैं इनकी कुछ स्किल्स की बात करूँ, बैक किक लगाते हैं, टो टच करते हैं, रनिंग हैंड टच इनके पास है, स्किपिंग स्किल्स काफ़ी डिसेंट है, फोर्स है, पावर है, बोनस अच्छे से करना जानते हैं। और अगर बात करें फ्रेंड्स इनकी स्पीड, तो स्पीड इनकी ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाएगी। वहीं पे दूसरी तरफ जो सामने इनको डिफेंस करेंगे सुमित, जो कि स्ट्रॉन्ग एंकल होल्ड करते हैं, नितिन कुमार पनवर ब्लॉक और डैश करते हैं, साथ में चेन टैकल करेंगे। और इसके अतिरिक्त आपको दिखेंगे नीतीश कुमार, जिनका मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, राइट साइड के रेडर के अगेंस्ट इनकी जो परफॉर्मेंस रहती है, इनकी जो रिकॉर्ड बहुत ही अमेजिंग है। ये थाई होल्ड काफी जबरदस्त तरीके से करते हुए चेन टैकल करते हैं। तो लास्ट मैच में नितिन कुमार धनकर को स्ट्रगल करना पड़ा, आज के इस मैच के अंदर भी इनको स्ट्रगल करना पड़ेगा पॉइंट्स लेने के लिए, ये बात आप नोट करके चलिए। लास्ट मैच में मोहम्मद रजा चैने सादलू थे, अभिनेश नटराजन थे, गौरव खत्री थे, उससे भी थोड़ा सा आपको बेहतर डिफेंस देखने को आज के इस मैच में मिलेगा। तो नितिन कुमार धनकर अगर स्टार्टिंग में आउट होते हैं एक दो बार तो हो सकता है कि थर्ड रेडर रेडर के तौर पर खेले और इनसे रेड कम कराया जाए, इवन इनको सब्स्टिट्यूट कर दिया जाए। हालांकि चांसेस थोड़े कम है क्योंकि बहुत अच्छा इन्होंने किया तो सब्स्टिट्यूट तो नहीं होंगे, लेकिन रेड कम मिल सकता है और रेड मिलेगा तो ज़्यादा अच्छा करेंगे, इसकी पॉसिबिलिटी कम है। सो फिलहाल मैं इनको रिकमेंड इस मैच में नहीं करूंगा। आप चाहो तो इनके प्लेस पर श्रीकांत ज़्यादा को ट्राई कर सकते हो, जो कि मुझे लगता है कि अच्छी परफॉर्मेंस करके देंगे इनके कंपेरिजन में। Shubham Shinde right corner position पर खेलते हुए नजर आएंगे, परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार रहा है ऑलमोस्ट सभी मैचेस के अंदर। और लास्ट सीजन भी एक जो हेड टू हेड मैच खेला गया तो वहां पर इन्होंने थ्री टैकल पॉइंट्स लिए थे। अब ये आपको खेलते हुए नजर आएंगे राइट कॉर्नर पोजीशन पे। प्रदीप नरवाल लेफ्ट से रेड करेंगे, विजय मलिक लेफ्ट से रेड करेंगे, इन दोनों का एंकल होल्ड बैक होल्ड कर सकते हैं। सुरेंद्र गिल राइट से रेड करेंगे, उनको चेन टैकल ब्लॉक या फिर थाई होल्ड कर सकते हैं। तो इस प्लेयर के पास ना अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा रहेगा इस मैच में। तो अगर आप बंगाल वॉरियर्स के फेवर में टीम बना रहे हो तो मनिंदर सिंह और शुभम शिंदे को इकट्ठे एक टीम में captain and vice captain try कर सकते हो। नेक्स्ट प्लेयर दिखेंगे वैभव गर्जे, राइट कवर पोजीशन पर खेलते हुए नजर आएंगे। परफॉर्मेंस आप इनकी देख सकते हो, ठीक ठाक परफॉर्मेंस इन्होंने किया। लास्ट मैच के अंदर फ्लॉप रहता जैसे मैंने बोला था क्लियरली एक भी टीम में आपको ट्राई नहीं करना है। अब देखो वैभव गर्जे आपको खेलते हुए नजर आएंगे राइट कवर पोजीशन पे। यूपी योद्धा की तरफ से आज के इस मैच के अंदर thirty to forty percent raid होगा फ्रॉम राइट साइड। और सुरिंदर गिल एक टॉल रेडर है जिनको फ्रेंड्स यहाँ पर अगर एडवांस टैकल आप करोगे तो बहुत बड़ा पॉइंट्स लीक करोगे। और वैभव गर्जे ने बहुत ज्यादा पॉइंट्स सीजन टेन के अंदर लीक किया, एडवांस टैकल करने है। और सुरिंदर गिल को अगर ऐसा करते हैं फिर से तो बहुत बार आप देखो कि अनसक्सेसफुल टैकल करेंगे और अगर ज़्यादा ही कर देंगे तो ये सब्स्टिट्यूट भी हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि फ्रेंड सुरेंद्र गिल एक बहुत ही स्पीडी रेडर है, स्मार्ट रेडर है, इनकी स्केपिंग स्किल्स काफ़ी शानदार है, टो टच करते हैं राइट कवर पे भी और इवन जो लेफ्ट कॉर्नर पे होते हैं उनको, साथ में रनिंग हैंड टच है, बैक किक भी लगाते हैं, यानी स्किल्स से भरपूर है प्लेयर। वहीं अगर बात करेंगे वैभव गरजे की, तो इनकी सबसे बड़ी स्किल्स क्या है, ब्लॉक करना, डैश करना, चेन टैकल करना, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इनको सही टाइमिंग के साथ टॉल रेडर को टैकल करना पड़ेगा, otherwise multi raid points Surendra Gill बार बार देखोगे लेकर के जाएंगे। और मुझे इस प्लेयर से थोड़ी सी उम्मीद कम है, तो फिलहाल मैं इस प्लेयर से दूरी बनाकर चलूंगा। लास्ट सीजन में फ्रेंड ज़्यादा इतना अच्छा नहीं किया था अगेंस्ट सुरेंद्र गिल, बहुत स्ट्रगल इसने किया था। Darpan Chauhan left cover position पर खेलते हुए नजर आएंगे। सीजन टेन के अंदर बहुत ही साधारण परफॉर्मेंस इनका रहा है, ऑलमोस्ट सभी मैचेस के अंदर काफी ज्यादा इन्होंने पॉइंट्स लीक किए, एडवांस टैकल किए। देखो आज के इस मैच में अपॉर्चुनिटी इस प्लेयर के पास बहुत ज्यादा रहेंगे। कहां पर खेलते नजर आएंगे, लेफ्ट कवर पोजीशन पे। मोस्टली जो रेड होंगे फ्रॉम यूपी योद्धा वो होंगे लेफ्ट साइड से 60 टू 70 परसेंट। टीम के जो मेन रेडर है Pradeep Narwal plus third raider Vijay Malik, ये दोनों ही आपको लेफ्ट साइड से रेड करते नजर आएंगे। तो इनके पास अपॉर्चुनिटी होंगे फ्रेंड ब्लॉक करने का, डैश करने का, chain tackle, even thigh hold करने का, लेकिन वो सब कुछ करने में नाकामयाब रहे इस पूरे सीजन के अंदर। काफी ज्यादा फ्रेंड्स इन्होंने गलतियां की, तो अटेम्प्ट काफी कम करते हैं और जब करते हैं तो काफी एडवांस के लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको नोट करके चलना है। दर्पण चौहान यार अगर आप फाइव टू कॉम्बिनेशन इस मैच में क्रिएट करो in favour of Bengal Warriors, तो वहां पर आप भले इनको ट्राई कर लेना जीएल के अंदर, स्मॉल लीग के अंदर तो काफी रिस्की ऑप्शन मेरे को लग रहा है, ठीक है, क्योंकि ज्यादा अच्छा टच में दिखे नहीं और पॉइंट्स काफी ज्यादा इन्होंने लीक किया और बहुत ज्यादा लीक करेंगे तो हो सकता है कि आज के मैच में इनको सब्स्टिट्यूट भी कर दिया जाए, लेकिन अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा इस प्लेयर के पास रहेंगे। सो जीएल के अंदर आप इनको ट्राई जरूर करके चलना, स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की ऑप्शन रहेंगे। Aditya Shinde left corner position पर खेलते हुए नजर आएंगे। सीजन टेन के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस इन्होंने किया है। लास्ट मैच के अंदर भी इनको तीन टैकल पॉइंट्स मिलते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली इनको एक ही टैकल पॉइंट्स मिल पाया था। सुपर टैकल सिचुएशन था फ्रेंड्स और वहां पर इन्होंने टैकल इनिशिएट किया। एक प्लेयर ऑलरेडी लाइन आउट हो चुका था टैकल इनिशिएट करने से पहले, और आपको जैसा कि पता है अगर कोई प्लेयर लाइन आउट हो जाएगा और टैकल में इन्वॉल्व होगा तो रेडर को सेफ दिया गया, जिसके कारण फ्रेंड्स इनको दो पॉइंट्स नहीं मिल पाए थे। लेकिन आज के इस मैच के अंदर इस प्लेयर के पास एक बार फिर से अपॉर्चुनिटी होगा। लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन में खेलते नजर आएंगे, सामने से सुरेंद्र गिल रहेंगे जिनका फ्रेंड्स एंकल होल्ड कर सकते हैं, हालांकि बैक होल्ड भी करते, लेकिन सुरेंद्र गिल जैसे टॉल रेडर को बैक होल्ड करना काफी बड़ा चैलेंजिंग टास्क होगा। लेफ्ट से रेड करेंगे प्रदीप नरवाल, विजय मलिक, जिनका फ्रेंड्स फुट मूवमेंट आपको बता दूं, Pradeep Narwal most of the times आपने देखा होगा लेफ्ट कॉर्नर के पास फ्रेंड्स यहां पर मूवमेंट करते हुए आते हैं। सबसे पहले जाएंगे राइट कॉर्नर के पास, फिर मूवमेंट करते हुए फ्रेंड्स यहां पर आएंगे लेफ्ट कॉर्नर के पास, और आपने देखा होगा लेफ्ट कॉर्नर वाला डिफेंडर बार बार प्रदीप को फ्रेंड्स यहां पर थाई होल्ड के लिए जाता है या फिर फ्रेंड्स चेन टैकल के लिए जाता है। तो ये बात आपको नोट करके चलना है। यहाँ पर इस प्लेयर के पास काफी ज्यादा अपॉर्चुनिटी रहेगा। इवन विजय मलिक के फ्रेंड्स आपको ये फुट मूवमेंट करते हुए दिखेंगे। तो आदित्य शिंदे इस मैच में आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड प्लेयर होंगे। सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज्यादा आपको कम देखने को मिलेगा, आप लोग इनको स्मॉल लीग्स के अंदर पिक कर सकते हो।
और ग्रैंड लीग्स में तो ट्राई करना ही करना है। सब्स्टिट्यूट्स एंड बेंच से जो भी प्लेयर खेलेंगे उनके स्टैट्स एंड रिकॉर्ड्स आपको हम टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अब हम बात करते हैं यूपी योद्धा के प्रोबेबल स्टार्टिंग सेवन के बारे में। सेंटर पोजीशन से खेलते नजर आएंगे प्रदीप नरवाल जो कि टीम के मेन रेडर है और ये लेफ्ट साइड से रेड करेंगे। Nitin Panwar right cover, Gurdeep left cover, Surinder Gill team के सेकंड मेन रेडर है, हालांकि ये भी मेन रेडर के तौर पर खेल सकते हैं अगर प्रदीप परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। ये राइट साइड से आपको रेड करेंगे और डिफेंस के अंदर थोड़े बहुत एक्टिव नजर आएंगे, राइट इन पोजीशन में खेलेंगे। Vijay Malik left in position में खेलेंगे, टीम के थर्ड मेन रेडर है और ये लेफ्ट साइड से रेड करते हैं और डिफेंस में काफी एक्टिव नजर आएंगे। Nitesh Kumar right corner and Sumit Sangwan left corner. Probable substitutes की बात करें, महिपाल, अनिल कुमार, आशु सिंह, हरेंद्र कुमार, किरण मगर, हितेश काडियान, शैमुअल वफूला। अब हम बात करते हैं हर एक प्लेयर के बारे में बिल्कुल डिटेल में। स्टार्ट करते हैं टीम के मेन रेडर प्रदीप नरवाल से जो कि लेफ्ट साइड से रेड करते हुए नजर आएंगे। फर्स्ट मैच के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाए थे। क्लियरली मैंने बोला था कि ये प्लेयर फ्लॉप होंगे, उसके पीछे का रीजन क्या था मैंने वीडियो में और लाइव सेशन के अंदर एक्सप्लेन किया था। इवन इनको हमने ना तो स्मॉल लीग में ट्राई किया था ना ही ग्रैंड लीग्स के अंदर ट्राई किया था। बाकी के तीन मैचेस के अंदर इन्होंने अच्छी खासी परफॉर्मेंस की है। इस मैच में क्या करेंगे, देखो प्रदीप नरवाल रेड करते नजर आएंगे लेफ्ट साइड से। लास्ट सीजन भी फ्रेंड्स दो मैच इन्होंने खेले थे और दोनों मैच में सुपर टेन इन्होंने कंप्लीट किया था अगेंस्ट बंगाल वॉरियर्स। और बंगाल वॉरियर्स एक ऐसी मतलब टीम है जो कि लेफ्ट साइड के रेडर के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करती है, एक्सेप्ट वन मैच जो तमिल थलाइवास के अगेंस्ट खेला गया तो वहां पर भी बाद में उन्होंने पॉइंट्स लीक किए थे, ठीक है, ये बात आपको नोट करके चलना है। अब राइट कॉर्नर पर आपको दिखेंगे शुभम शिंदे, लेफ्ट कॉर्नर पर दिखेंगे Aditya Shinde and left cover position पर खेलते हुए नजर आएंगे दर्पण चौहान। अब सबसे जो वीक लिंक है ना वो ये दर्पण चौहान है। बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स इसने डिफेंस के अंदर गलतियां किया है, एडवांस टैकल, पॉइंट्स लीक करना और सही से टैकल ना इनिशिएट कर पाना, ठीक है। शुभम शिंदे सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है लेफ्ट साइड के रेडर के अगेंस्ट। आदित्य शिंदे का भी फ्रेंड्स उतना मुझे अच्छा रिकॉर्ड नहीं दिखा है लेफ्ट रेडर के अगेंस्ट, क्योंकि फ्रेंड्स ये ना एंकल होल्ड और बैक होल्ड अच्छा करते हैं, ना कि थाई होल्ड और चेन टैकल। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर नोट करके चलना है। प्रदीप नरवाल लास्ट सीजन भी दोनों मैच में अच्छा किए थे। इवन जो रोहित तोमर करके एक प्लेयर था वो भी लेफ्ट से रेड करता था, 16 रेड पॉइंट्स उसने कंप्लीट किए थे अगेंस्ट बंगाल वॉरियर्स। इस सीजन भी देख लीजिए, एम सुधाकर करके एक प्लेयर था पटना पायरेट्स का, उसने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस, 14 रेड पॉइंट्स उसने कंप्लीट किए थे। उससे पहले असलम इनामदार ने फ्रेंड लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किए थे। तो लेफ्ट रेडर यहाँ पर अच्छा परफॉर्म कर रहा है। सिर्फ शुभम शिंदे से यहाँ पर प्रदीप नरवाल को बच के रहना है, कवर्स पे अटैक करें इजीली फ्रेंड्स वहाँ पर पॉइंट्स मिलेंगे और एडवांस टैकल लाएंगे, प्रदीप नरवाल डुबकी लगाएंगे, मल्टी रेड पॉइंट्स लेकर के आएंगे, ठीक है। इनको फ्रेंड टैकल मोस्टली मैंने देखा या तो ये राइट कॉर्नर वाला करता है या फिर लेफ्ट कॉर्नर वाला करता है, ठीक है। लेफ्ट कॉर्नर के पास भी अपॉर्चुनिटी रहेगा, लेकिन उतना ज़्यादा फ्रेंड्स मुझे अच्छा दिखे नहीं Aditya Shinde against left raider. तो प्रदीप नरवाल सुपर टेन बिल्कुल कंफर्म है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए डिसेंट चॉइस होंगे, जरूर ट्राई करके चले। सुरेंद्र गिल राइट साइड से रेड के तो नजर आएंगे, टीम के सेकंड मेन रेडर है। अगर प्रदीप अच्छा नहीं करेंगे तो मेन रेडर के तौर पर भी खेल सकते हैं, हालांकि लगता नहीं कि फ्रेंड्स प्रदीप अच्छा नहीं करेंगे, करेंगे बिल्कुल। इनकी परफॉर्मेंस आप देख सकते हो ऑलमोस्ट सभी मैचेस के अंदर अच्छी परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। राइट साइड से ये रेड करते हुए आपको दिखेंगे। सामने की अगर मैं डिफेंस की बात करूं, आदित्य शिंदे लेफ्ट कॉर्नर पे, राइट कॉर्नर पे आपको शुभम शिंदे दिखेंगे एंड वैभव गर्जे आपको राइट कवर पोजीशन पर खेलते हुए नजर आएंगे। अगर आप राइट साइड की डिफेंस देखोगे ना बंगाल वॉरियर्स की, तो ये आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेगा, because जो कवर डिफेंडर वैभव गर्जे ये भी एक्सपीरियंस डिफेंडर, अच्छा defender as compare to Darpan Chauhan. Shubham Shinde का भी राइट साइड के रेडर के अगेंस्ट रिकॉर्ड बढ़िया है, अच्छे तरीके से ब्लॉक और चेन टेकल करते हैं। Aditya Shinde strong ankle hold और बैक होल्ड करते हैं, ठीक है। तो सुरेंद्र गिल एक टॉल रेडर है, मल्टी स्किल्स इनके पास है, बोनस करते हैं, टो टच करते हैं, ठीक है, रनिंग हैंड टच करते हैं और स्केपिंग स्किल्स तो शानदार है ही। तो देखो अगर इनको एडवांस टैकल करते हैं तो मल्टी रेड पॉइंट्स वहां से मिल सकते हैं और इस सीजन हमने देखा भी है। तो आपको मैं क्लियरली कह सकता हूँ, सचिन तनवर का आपने देखा होगा, उसने अच्छा परफॉर्मेंस किया था अगेंस्ट बंगाल वॉरियर्स और इनफॉर्म रेडर ये भी है सुरेंद्र गिल। तो देखो इनको थोड़ा सा दिक्कत तो यहाँ पर होगा पॉइंट्स लेकर के आने में, क्योंकि डिफेंस बहुत अच्छी है राइट साइड की, लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा ऐसा भी नहीं है। सुरेंद्र गिल भी मुझे लगता है इस मैच में अच्छा खासा परफॉर्मेंस करेंगे, सुपर टेन कंप्लीट करने की इनकी भी मुझे हाई पॉसिबिलिटी नजर आ रही है और कैप्टन वाइस कैप्टन फ्रेंड्स आप लोग सुरेंद्र गिल को भी ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट आपको प्लेयर देखने को मिलेंगे विजय मलिक, जो कि लेफ्ट साइड से रेड करेंगे। अब देखो विजय मलिक ना एज अ थर्ड रेडर खेल रहे हैं और जिसमें मैंने बोला कि अगर दोनों रेडर अच्छा करते हैं तब तो इनको मौका बहुत कम मिलेगा। इनको मौका तभी मिलेगा जब प्रदीप नरवाल और सुरेंद्र, सुरेंद्र गिल दोनों मैट पे ना हो और काफ़ी एम्प्टी रेड भी कर रहे हैं। परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, लास्ट मैच में थोड़े अच्छे टच में दिखे थे, उससे पहले फ्रेंड्स इन्होंने कुछ खास परफॉर्मेंस अभी तक किया नहीं है। अब विजय मलिक आपको लेफ्ट साइड से रेड करते हुए नजर आएंगे। डिफेंस आप लोग सामने का देख लो, शुभम शिंदे, आदित्य शिंदे लेफ्ट कॉर्नर पे और लेफ्ट कॉर्नर पर आपको दर्पण चौहान खेलते नजर आएंगे। अब विजय मलिक ना एक ऐसा प्लेयर जो कि फ्रेंड्स आपको मतलब ज़्यादा डीप जाते हुए नजर नहीं आएंगे, ठीक है, और ये मोस्टली कवर्स पे अटैक करते हैं, तो दर्पण पे अटैक करके फ्रेंड्स से पॉइंट्स लेकर के आ सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग के अंदर रिस्की चॉइस होंगे, क्योंकि फ्रेंड्स आप सबको ट्राई नहीं कर सकते हो ना। ये वैसे भी थर्ड रेडर के तौर पर खेलेंगे, इनको चांस तभी मिलेगा जब प्रदीप और सुरेंद्र गिल अच्छा नहीं करेंगे, ये भी बात आपको नोट करके चलना है। और मुझे लगता है दोनों अच्छा करेंगे, तो इसलिए फ्रेंड्स इनको चांस कम मिलेगा और चांस कम मिलेगा तो रेड पॉइंट्स कम लेकर के आएंगे। डिफेंस के अंदर आपको एक्टिव तो दिखेंगे बट ज़्यादा कुछ खास डिफेंस के अंदर इन्होंने इस सीजन में नहीं किया, तो फिलहाल स्मॉल लीग में हम इनको प्रेफर नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, अगर आप फाइव टू कॉम्बिनेशन क्रिएट कर in favour of UP Yoddha, then आप लोग उस सिचुएशन में इनको ट्राई एज अ प्लेयर जरूर कर सकते हो। गुरदीप लेफ्ट कवर पोजीशन पे खेलते हुए नजर आएंगे। सीजन टेन के अंदर इस प्लेयर ने कमाल की परफॉर्मेंस किया ऑलमोस्ट सभी मैचेस के अंदर, बट आज के इस मैच में इस प्लेयर के पास ना अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा कम होगा, क्योंकि सिर्फ श्रीकांत जादव आपको लेफ्ट साइड से रेड करते नजर आएंगे, वो भी ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट, और ये कहां पर खेलेंगे, लेफ्ट कवर पर खेलेंगे, तो इनके पास तो मौका काफी कम होगा फ्रेंड्स यहाँ पर टैकल पॉइंट्स करने का। तो मैं स्मॉल लीग्स में इनको रेकमेंड नहीं करूंगा। इवन जीएल के कम से कम टीम में आप ट्राई करो, उसी टीम में ट्राई करो जिसमें आप यूपी के फाइव प्लेयर ले रहे हो, यानी फाइव टू कॉम्बिनेशन क्रिएट कर रहे हो। इनके प्लेस पर आप नितिन पनर को ट्राई कर सकते हो, जिनकी सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज्यादा कम है और ये प्लेयर अपना एक trump card differential game changer player होने वाला है। राइट कवर पोजीशन पर आपको खेलते नजर आएंगे। परफॉर्मेंस की बात करेंगे, दो मैच में बिल्कुल खराब परफॉर्मेंस उन्होंने की और दो मैच के अंदर काफी शानदार इस प्लेयर ने परफॉर्मेंस किया। अब देखो इनको दिक्कत कहाँ होती है, स्पीडी रेडर के सामने ये स्ट्रगल करते हैं, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स इनके पास अपॉर्चुनिटी इस मैच के अंदर काफी ज़्यादा हाई रहेंगे और आज के इस मैच के अंदर कोई ऐसा आपको स्पीडी रेडर सामने वाली टीम में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। राइट कवर पर खेलेंगे, मोस्टली जो रेड होगा फ्रॉम बंगाल वॉरियर्स वो किस साइड से होगा, राइट साइड से होगा। मनिंदर सिंह, नितिन कुमार धनकर, इवन जो आपको एस विश्वास एज ए सब्स्टिट्यूट आएंगे वो भी राइट से ही रेड करते हैं। तो इनके पास ना अपॉर्चुनिटी ही अपॉर्चुनिटी रहेगा, ये बात आप नोट करके चलिए। ये डैश कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं, थाई होल्ड कर सकते हैं, चेन टैकल कर सकते हैं, आराम से फ्रेंड गुरदीप के कंपैरिजन बेहतर परफॉर्मेंस करके देंगे। मैं ये नहीं करूँ कि गुरदीप बिल्कुल परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, ये मतलब मान लो अगर एक टैकल करते हैं तो उसके कंपैरिजन में नितिन पनवर के पास इस मैच में दो टैकल करने का कम से कम मौका है, ठीक है। तो ये नितिन पनवर से मुझे इस मैच में परफॉर्मेंस की उम्मीद ज़्यादा as compare to Gurdeep, that's why Nitin Panwar को मैं इस मैच में एज ए डिफरेंशियल प्लेयर आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। ग्रैंड लीग्स और स्मॉल लीग्स दोनों टीम में आप इनको मैक्सिमम टीम में कंसिडर कर सकते हो। फिर आप बात करते हैं नीतीश कुमार के बारे में, जो कि आपको राइट कॉर्नर पोजीशन पर खेलते हुए नजर आएंगे। परफॉर्मेंस की बात करेंगे, सेकंड एंड थर्ड मैच के अंदर कमाल किस प्लेयर ने परफॉर्मेंस किए थे, क्यों किए थे, सिंपल सा रीजन था, सामने वाली टीम में मोस्टली राइट रेडर थे। ये कहां पर खेलेंगे, राइट कॉर्नर पर खेलेंगे और राइट साइड से इस मैच में मनिंदर सिंह रेड करेंगे, नितिन कुमार धनकर रेड करेंगे और ये बहुत अच्छे तरीके से फ्रेंड्स थाई होल्ड करते हैं। पवन सेहरावत को आपने देखा होगा किस तरीके से फ्रेंड्स ये रोक करके रखे थे, हाई फाई उन्होंने उस मैच में कंप्लीट किया था। इवन श्रीकांत जी तो लेफ्ट से रेड करेंगे, थोड़ा सा लेफ्ट रेडर के अगेंस्ट खराब परफॉर्मेंस इनका रहता है, लेकिन फ्रेंड्स इस मैच में अपॉर्चुनिटी इस प्लेयर के पास बहुत ज़्यादा हाई रहेंगे, ठीक है। ये चेन टैकल और ब्लॉक भी अच्छे तरीके से कर लेते हैं राइट साइड के रेडर को, तो मुझे लगता है कि दो तीन टैकल पॉइंट्स पर नीतीश कुमार इस मैच में करने वाले, तो जरूर इनको ट्राई करके चलिए small leagues as well as grand leagues के अंदर। फिर आपको दिखेंगे Sumit Sangwan left corner position पर खेलते हुए। देखो लास्ट मैच के अंदर पता नहीं क्या हुआ इनको, मतलब इंजरी बताई जा रही है बट दिखाया नहीं गया मैच पर कब ये फ्रेंड सब्स्टिट्यूट हो गए, मतलब लाइव मैच हम देख रहे थे बट पता लगा ही नहीं बिल्कुल भी। उससे पहले आप मैचेस देखो कितने कमाल की उन्होंने परफॉर्मेंस की, 14 टैकल पॉइंट्स 4 मैचेस के अंदर ये कर चुके हैं। अब देखो सुमित कहां पर खेलेंगे, लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन पे आपको ये खेलते हुए नजर आएंगे। इनके पास ना बहुत अपॉर्चुनिटी है, ये लेफ्ट साइड के रेडर को भी अच्छे तरीके से टैकल करते हैं, थाई होल्ड करते हैं, चेन टैकल करते हैं, ब्लॉक करते हैं और राइट साइड के रेडर को फ्रेंड्स स्ट्रॉन्ग एंकल होल्ड करते हैं। तो इनको बिल्कुल भी आप यहाँ पर ड्रॉप मत करना। मैं मानता हूँ मनिंदर के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, लेकिन नितिन कुमार धनकर है, श्रीकांत यादव, उनको तो टैकल कर सकते हैं, इवन मनिंदर को भी एक आधी बार टैकल ईजिली कर सकते हैं। तो अगर यूपी योद्धा के फेवर में आप टीम बना रहे हैं तो आज के इस मैच में Pradeep Narwal captain, vice captain Nitish Kumar या फिर सुमित संगवान, या फिर आप क्या कर सकते हो Surinder Gill captain, Pradeep Narwal vice captain, Surinder Gill captain, Nitish या फिर सुमित वाइस कैप्टन, ये वाला कॉम्बिनेशन आप जरूर यूज करके चलना। फिलहाल के लिए मेरा डेमो टीम इस मैच का final grand leagues में स्मॉल लीग्स टीम मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। डिफेंडर सेक्शन से नीतीश कुमार, सुमित संगवान एंड शुभम शिंदे को प्रेफर करके चल रहा हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन से नितिन पनवर, जो कि मेरे डिफरेंशियल ट्रम्प कार्ड प्लेयर है, बहुत बार अपॉर्चुनिटी इस प्लेयर के पास रहेगा टैकल पॉइंट्स लेने का।
रेडिंग डिपार्टमेंट से मैंने ट्राई किया प्रदीप नरवाल को as a captain, Maninder Singh and Surendra Gill को मैंने वाइस कैप्टन किया। अब देखो इस टीम में आप चेंजेस क्या क्या कर सकते हो। फर्स्ट चेंज अगर आपको करना है आदित्य शिंदे को लेकर के फ्रेंड्स आप आ सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन के अंदर, उस प्लेयर के पास ही बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी रहेगा, तो आपका फोर थ्री कॉम्बिनेशन बन जाएगा। तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, captain vice captain Maninder Singh को भी ट्राई कर सकते हो। ये जो मैंने टीम है ये यूपी योद्धा के फेवर बनाया, that's why मैंने captain vice captain UP Yoddha को यूपी योद्धा के प्लेयर को ही दिया है, ठीक है। इसके अतिरिक्त अगर डिफेंस में किसी को ट्राई करना है तो जैसा मैंने बताया कि नीतीश कुमार इस मैच में अच्छे विकल्प आपके लिए हो सकते हैं। राइट साइड के रेडर के अगेंस्ट रिकॉर्ड बढ़िया है, सुमित को आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। और अगर आप बंगाल वॉरियर्स के फेवर में टीम बना रहे हो तो शुभम शिंदे भी आपके लिए एक डिसेंट चॉइस यहाँ से निकल करके आएंगे। इसके अतिरिक्त श्रीकांत जाधव के ऊपर आप लोग नजर बना करके रखिएगा, लेफ्ट साइड से रेड करेंगे और लेफ्ट साइड के रेडर यूपी योद्धा के अगेंस्ट फ्रेंड्स काफी अच्छी परफॉर्मेंस यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें फ्रेंड्स आप लोग अपने अकॉर्डिंग चेंजेस जरूर करके चलना और फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पर जुड़ जाना, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है।